19वीं सदी की शुरुआत में भाप से चलने वाले इंजनों का आविष्कार सामान्य जनता में एक बड़ी क्रांति लाया। इस नई तकनीकी से परिवहन क्षेत्र में बहुत अधिक बदलाव हुआ, खासकर रेलवे परिवहन में। भाप इंजन से चलने वाली पहली रेलवे इंजन को George Stephenson और उनके बेटे रॉबर्ट ने बनाया था, जो इंग्लैंड की रेलवे परियोजनाएँ बनाने के लिए प्रसिद्ध थे। George Stephenson और Robert Stephenson ने अपने इस आविष्कार के दौरान पहले से किए गए आविष्कारों के नतीजे जुटाए और उन्हें बेहतर बनाने के लिए नए तरीके और तकनीकों का इस्तेमाल किया, ताकि वे अपने इस आविष्कार को मजबूत और समृद्ध बना सकें। उन्होंने अग्नि नलिकाओं और ब्लास्ट पाइप्स का विकास किया, जो भाप उत्पादन को अधिक प्रभावी बनाने में मदद करते हैं। इसके अलावा उन्होंने कनेक्टिंग रॉड्स और पिस्टन सिलेंडर को भी पहले से छोटा बनाया, ताकि वे पहियों को घुमाने वाले बल को अधिक बल प्रदान कर सकें। उनके इस अद्भुत आविष्कार का नाम Rocket locomotive था। उस समय अन्य लोकोमोटिवों की तुलना में Rocket locomotive की गति बहुत अधिक हुआ करती थी। इस कारण Rocket locomotive अन्य लोकोमोटिवों को कुछ ही समय में पीछे छोड़ देता था। Rocket locomotive की लंबाई लगभग सात मीटर और ऊंचाई पाँच मीटर थी और इस locomotive का वजन चार टन से ऊपर था, जो भाप से चलता था। इस locomotive की अधिकतम गति सैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा थी। इसके साथ 1830 में रेलवे लाइन का उद्घाटन हुआ और Rocket locomotive ने दुनिया में पहली सफल यात्री ट्रेन को खींचा।
English engineer and his son
यदि वीडियो पसंद आई हो तो please channel को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।
earlier.